Hello friends, welcome back to my channel आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Orange Sponge Cake की रेसिपी अभी सर्दियों के सीजन में Oranges आसानी से अवलेबल होते हैं मार्केट में इसलिए ये सीजन एकदम परफेक्ट है Orange Sponge Cake बनाने के लिए Orange Sponge Cake एजीली घर में बन जाता है और ये एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और फ्लफी केक बनता है खाने में ये केक बहुती टेस्टी और फ्लेवर्फुल होता है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Orange Sponge Cake Orange Sponge Cake बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो ओरेंजिस लिए हैं अब मैं इन संत्रे के छिलकों को हलका सा कद्दुकस करूंगी इन छिलकों में Orange के जूस से भी ज्यादा फ्लेवर होता है संत्रे के छिलके को हलका सा कद्दुकस करके मैं इसका Orange Est निकालने वाली हूँ Orange Est डालने से Orange का जो फ्लेवर होता है वो केक में बहुत ही अच्छा आता है अब मैं इन दोनों ओरेंज का जूस निकाल लूँगी ओरेंज को इस तरह से बीच से काट लूँगी और इस हैंड जूसर से संत्रे का रस निकाल लूँगी आप चाहे तो संत्रे को स्क्वीज करके भी इसका रस निकाल सकते हैं तो केक के लिए यहां पर मैं फ्रेश ओरेंज जूस का ही स्तमाल करने वाली हूँ केक में फ्लेवर के लिए मैं कुई भी एसेंस यूज नहीं करूँगी औरेंज जेस्ट से ही केक में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है तो देखें यहां पर फ्रेश ओरेंज जूस निकल आया है अब हम इस ओरेंज जूस को साइड में रख देंगी अगला जो स्टेप है वो है केक टीन को रेडी करना मैंने यहां पर 6 इंच का केक टीन लिया है तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा कोई भी बिना फ्लेवर वाला ओइल डालेंगे ओइल को हम केक टीन के अंदर पूरा फैला देंगे यहां पर मैंने केक टीन के साइज का बटर पेपर लिया है बटर पेपर को मैं केक टिन के अंदर रख दूंगी और इसे केक टिन में अच्छे से चिपका दूंगी अब इसी बटर पेपर के उपर मैं थोड़ा सा ओईल और ग्रीस कर दूंगी तो केक बनाने के लिए यहाँ पर मेरा केक का टिन रेडी हो गया है अगला स्टेप है केक के लिए बैटर बनाना आज मैं अंडे वाला केक बना रही हूँ इसके लिए मुझे दो अंडे चाहिए दोनों अंडों को तोड़ कर मैंने एक बड़े से बॉल में डाल दिया है अब मैं इसमें एट करूंगी तीन चौथाई कप शक्कर इसके बाद मैं हैंड विसकर की मदद से अंडे और शक्कर को अच्छे से फेट लूँगी आप चाहे तो शक्कर के बदले शक्कर का पाउडर भी इस्तमाल कर सकते हैं अंडे और शक्कर को हमें तब तक फेट ना है जब तक कि शक्कर पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए तो देखी अब मैंने शक्कर और अंडे को अच्छे से फेट लिया है और ये मिक्षर थोड़ा सा फूल भी गया है अब मैं इसमें एट करूंगी 1 फोर्थ कप ओईल और बटर को आप मिल्ट करके ही इसमें डाले तो सारी चीजे अच्छे से मिक्ष हो गई है अब हमें इस बैटर में ड्रा इंग्रिडियन्स एट करना है लेकिन उसके पहले हमें एक ज़़ूरी काम करना है वो है कूकर को प्री हीट करना इस केक को मैं कुकर में बनाने वाली हूँ अब यहां पर मैंने एक कुकर को गैस पर चड़ा दिया है और गैस की फ्लेम को मैंने लो टु मिडियम कर दिया है अब मैं कुकर के अंदर इस तरह की एक रिंग रख रही हूँ आप इसके बदले कोई स्टेंड भी रख सकते हैं या फिर किसी प्लेट को उल्टा करके भी रख सकते हैं अब मैं कूकर का ढखकन लगा दूँगी और कूकर की सीटी निकाल दूँगी तो कूकर जब तक प्रिहिट हो रहा है तब तक हम केक का बैटर बना लेते हैं चान लूँगी ड्रा इंग्रिडियन्स चानने से उसमें कोई भी लंस नहीं रहता और केक अच्छे से फूलता है मैदा मैंने चान लिया है अब मैं इसी चन्नी में एड करूँगी एक चमच बेकिंग पाउडर और इसे भी मैं चन्नी से चान लूँगी अब मैं इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी बैटर को हमें हलके हलके हाथों से मिक्स करना है बैटर को हम इस तरह से कट एंड फोल्ड मैथट से मिक्स करेंगे अब जो हमने औरेंज जेस्ट निकाला था उसे भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे यहाँ पर orange zest लगभग एक चम्मच है इसी के साथ हम इसमें add कर देंगे orange juice मैं इसमें एक साथ पूरा juice नहीं डालूंगी थोड़ा थोड़ा juice डाल कर मैं इसमें mix करते जाऊंगी यह batter अभी भी थोड़ा tight लग रहा है इसलिए इसमें मैं और थोड़ा सा orange juice डालूंगी cut and fold method से ही हमें इस batter को mix करते जाना है मुझे लगता है और इसमें थोड़ा सा orange juice लगेंगा तो मैंने इस batter में पूरा ही orange juice डाल दिया है तो friends आप जानते हैं हम orange cake बना रहे हैं इसलिए इस batter में मैं थोड़ा सा orange food color डाल रही हूँ जिससे इस cake में हलका सा orange color आएगा और ये cake दिखने में बहुत ही attractive लगेगा लेकिन food color डालना totally optional है आप इस cake को बिना food color add किये भी बना सकते हैं तो देखिए food color अब batter में च्छे से mix हो गया है साथ ही cake बनाने के लिए बैटर पूरी तरह से ready हो गया है अब हम इस cake के बैटर को oil से grease की हुए cake tin में डाल देंगे बैटर की consistency हमें ऐसे ही रखनी है तो cake के बैटर को मैंने पूरा cake tin में डाल दिया है और दुसरी तरफ cake बनाने के लिए cooker भी गरम हो चुका है अब हम cake tin को हलका सा tap कर लेंगे ताकि इसके अंदर की air bubbles निकल जाए अब हम cake tin को सावधनी के साथ cooker के अंदर रख देंगे cooker का ढखकन लगा देंगे और cooker की city को मैंने पहले ही निकाल दिया था cooker में बिना city लगाये ही cake bake किया जाता है गैस की flame को एकदम लो कर देंगे और cake को 35-40 मिनट तक bake करेंगे cake को check करने के लिए हमें इसका बार-बार ढखकन नहीं खोलना है वरना cake ठीक से नहीं फूलेगा 40 मिनट के बाद हम cooker का ढखकन खोलेंगे और cake को check कर लेंगे cake तो यहाँ पर अच्छे से फूल चुका है तो अब हम check कर लेंगे cake ठीक से पका है नहीं इस तरह से cake के अंदर चाकू डाल कर हम check करेंगे आप देख सकते हैं चाकू एकदम clean निकल आया है याने यहाँ पर cake बिल्कुल perfect bake हो गया है अब हम इस cake को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे उसके बाद ही से demold करेंगे तो अब cake यहाँ पर अच्छे से ठंडा हो गया है अब हम इस cake को demold करेंगे cake में बहुती अच्छा color आया है तो सबसे पहले हम cake के चारों किनारों को चाकू से इस थरह से छुड़ा लेंगे इसके बाद हम cake tin की उपर एक plate रखेंगे और cake tin को पलट देंगे इसे थुड़ा सा tap करेंगे तो देखिए cake बहुती आसानी से बाहर निकल आया है अब मैं cake का butter paper निकाल दूँगी आप देख सकते हैं ये cake नीचे से भी कितने अच्छे से बेख हुआ है और उपर से भी perfect बेख हुआ है तो देखा आपने friends इस orange cake को बनाना कितना आसान है और खाने में भी ये cake बहुती delicious लगता है एकदम soft, spongy और fluffy cake बना है ये बहुती अच्छे से बेख हुआ है और इस cake में orange की बहुती बढ़िया खुशबुआ रही है तो चलिए अब मैं इस cake को आपको काट कर दिखाती हूँ काटने से ही समझ में आ जाता है ये cake कितना soft बना है तो आप अंदर से भी देख लीजिए ये cake कितने अच्छे से बेख हुआ है बहुती soft और spongy cake बना है ये अभी सरदी के मौसम में oranges आसानी से मिल जाते हैं तो आप भी इस recipe को एक बार जरू ट्राइ कर सकते हैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी recipe पसंदाई होगी मिलते हैं अगली नई recipe के साथ तब तक के लिए बाई बाई